Hello friends, this is KK Guru. I'm a trainer for spoken English. I'm gonna teach you how to use could in a spoken English. So friends, could जो बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है स्पोकन इंग्लिश के लिए। आप सोच रहे होंगे कि ये क्या चीज़ है, मुझे सब कुछ आता है, लेकिन मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आप इतना टाइप कभी नहीं पढ़े होंगे किसी वीडियो में और ना ही किसी किताब में। ठीक है, तो कई टाइप से मैं बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में, अगर और आपको कम समय में बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलने वाला है। सो आप कई तरीके से सीखना चाहते हैं तो मेरे वीडियो को अंत तक देखो और फिर कमेंट ज़रूर करना कि आपको इस वीडियो को देखने से प्रॉफिट हुआ या लॉस। चलिए मैं आपको प्रथम टाइप यानी फर्स्ट टाइप से मैं स्टार्ट करता हूँ। फर्स्ट टाइप जो हमारा है वो है पास्ट इनकैपेबिलिटी, यानी कि उसको आप कह सकते हैं इनएबिलिटी या इनकैपेसिटी, यानी कि असमर्थता जिसको हम कह सकते हैं, जो असमर्थ हो जाते हैं किसी काम को लेकर के, उसको हम इनकैपेबिलिटी कहते हैं। मैं आपको एग्जांपल से बताता हूँ कि मैं उन्हें समय पर पैसे नहीं दे सका, तो उसको आप कैसे कहोगे, I could not pay on time. I could not pay on time. ये पास्ट की बातें हैं, क्योंकि मैं ऐसा नहीं कर सका, मैं वैसा नहीं कर सका, तो I could not pay on time इसके हम बोलते हैं, ये हमारा पास्ट इनकैपेबिलिटी। मैं निमंत्रण को मना नहीं कर सका, तो I could not refuse the invitation. I could not refuse the invitation. हम समय पर नहीं पहुंच सके, तो we could not reach on time. सब ये पास्ट की बातें हैं, इसलिए हम कैन की जगह पर हम could का यूज़ किए हैं, तो we could not reach on time. ठीक है, तो आप और एग्जाम्पल्स देखो और, और सीखो। अगला जो एग्जाम्पल है वह मेरे सवालों का जवाब नहीं दे सका, इसका मतलब he could not answer my question. ठीक है, he could not answer my question. आपको could लगाना है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाना है। ठीक है, he could not answer my question. Friends, अगला जो एग्जाम्पल है, मैं खुद पर नियंत्रण नहीं रख सका, इसका मतलब कि I could not control myself. Control myself मतलब खुद पर, मैं खुद पर नियंत्रण नहीं रख सका, I could not control myself. Friends, मैं समय पर नहीं पहुंच सका, I could not reach on time. I could not reach on time. On time मतलब होता है समय पर, इन टाइम मतलब होता है समय से पहले, यानी कि I could not reach on time यानी कि समय पर नहीं पहुंच सका। ठीक है, तो अगला जो टाइप है टाइप टू है, पास्ट एबिलिटी, मतलब हम जो बीते हुए बात की बात करते हैं। जब मैं स्कूल में था तब मैं धारा प्रवाह अंग्रेजी बोल सकता था, तो when I was at school, यहाँ तक एक सेंटेंस हो गया। उसके बाद I could speak English fluently. ठीक, अगला एग्जाम्पल, मैं बचपन में क्रिकेट खेल सकता था, I could play cricket in my childhood. मैं खेल सकता था, ऐसा ये बचपन की बातें हैं, पास्ट की बातें हैं। ठीक है, मैं ऐसा कर सकता था। अगला एग्जाम्पल, मैं कॉलेज के दिन में गा नहीं सकता था, तो I could not sing in my college days, मतलब कॉलेज के दिनों में मैं पहाड़ों में तेज़ी से नहीं चढ़ सकता था, I could not walk fast in hills. Walk का इसलिए हम क्योंकि हम चढ़ के पैदल चल के चढ़ते हैं, क्लाइंब का यूज़ नहीं करेंगे। ठीक है, चलिए टाइप थ्री है प्रेजेंट पॉसिबिलिटी, वर्तमान की बातें। वह घर पर हो सकता है तो he could be at home, वह कहीं भी हो सकता है तो आप could be का यूज़ कर लीजिए, ठीक है। Could be at home मतलब घर पे होना, कुछ भी हो सकता है तो एनीथिंग could be happen, ठीक। अगला एग्जाम्पल देख लेते हैं। शायद राहुल ने ये पुस्तक लिखा, ये भी प्रेजेंट की बातें हैं, तो Rahul could be the one who wrote the novel, Rahul could be the one who wrote the novel, wrote मतलब लिखा है, ठीक है। शायद गीता ने यह पुस्तक, इफ़ के साथ हम हैड का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अगर मेरे पास कार हो तो मैं समय पर पहुंच सकता हूं, तो फिर उसमें भी इफ़ का लगाएंगे, उसके बाद हैड लगाएंगे। If I had a car I could reach on time, ठीक। इस तरह से हम सेंटेंस बनाते हैं। If I had a car, अगर तुम्हारे पास टाइम हो तो तुम पेपर पढ़ सकते हो, if you had time you could read the newspaper. If के साथ हम हैड का यूज़ करेंगे, ठीक है। चलिए, अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि ये एक वीडियो बनाने में काफ़ी टाइम लग जाता है, ठीक है। Okay, bye bye.